सबसे पहले देखते हैं सामने झूमता हुआ बेगम बहार। उसके बाद हम बातें करेंगे Champa के बारे में। एक रिक्वेस्ट भी आई थी किसी की कि Champa के बारे में कुछ बताएँ। आपको तो पता है कि मेरी सुबह गार्डनिंग के साथ होती है और मेरी शाम किताबों के साथ, और बीच में दिन भर के बहुत सारे काम रहते हैं। तो देखिए, मैंने बेगम बहार दिखा दिया, Champa के बारे में बातें करूँगी ही, और एक छोटा सा मुक्तक भी सुना देती हूँ कि दुख से करी सगाई हमने, फिर पीड़ा सहलाई हमने। दुख से करी सगाई हमने, फिर पीड़ा सहलाई हमने, और दर्द हो गया जब बेकाबू, कागज़ कलम उठाई हमने। कहा जाता है कि जब संवेदनाएं घनीभूत हो जाती हैं तब हम कागज़ कलम उठाते हैं। और ये देखिए, अभी तो मेरे हाथ में कटर है और मैं बेरहमी से Champa की कटिंग कर रही हूँ। फरवरी का महीना है। कब करना चाहिए Champa की कटिंग? बरसात में भी कर सकते हैं। ठंड में तो देखिए डॉर्मेंसी में रहता है ये, लेकिन अब जब ग्रोइंग पीरियड आ रहा है तो हम इसकी कटिंग कर दें। और क्यों करना है कटिंग? क्योंकि पौधा डी शेप हो जाता है। ये है नाग Champa, लेकिन मैं भी आपको दूसरा Champa भी, जिसे हम plumeria कहते हैं, वो भी दिखाऊंगी और डिटेल में Champa के बारे में बताऊंगी। जब भी कटिंग करें तो आप अपने, अपनी कल्पना से कि आपको बहुत ऊंचा पौधा चाहिए कि छोटा पौधा चाहिए। और कटिंग का नियम है कि कटिंग करने से पहले एक दो दिन पहले से पानी रोक दें और कटिंग के बाद भी पानी न डालें। दो दिन तो न डालें, फिर तीसरे दिन पानी डालें। और ये जो सफ़ेद सफ़ेद कटिंग के बाद जो दूध जैसा निकलता है, इसको सूखने के बाद, Champa की कटिंग के बाद उसमें थोड़ी सी हल्दी या कोई भी एंटी फंगल पाउडर ज़रूर लगा दें। ये वही पौधा है, बरसात में देखिए कितने सारे फूल थे इसमें। ये इसके फ़ोटोग्राफ्स पुराने हैं। बरसात गई, ठंड आई, ये डॉर्मेंट हो गया और अब मैंने इसकी प्रूनिंग कर दी है और अब इसमें ब्रांचेज आ जाएंगी और बरसात आते ही आप देखिए फूलों से भर जाएगा। अब बात कर लेते हैं इसकी मिट्टी की, सनलाइट कंडीशन की, खाद वगैरह की। तो मिट्टी हमेशा, ये सेकुलेंट प्रजाति का ही पौधा है। दूध वाले जितने पौधे होते हैं जो अपने, जिनमें ऐसा दूध निकलता है, इनको सैंडी सॉइल चाहिए होती है, वेल ड्रेन मिट्टी। अगर ज़्यादा पानी रुकेगा तो रूट रॉट होने का डर रहता है। सनलाइट की बात करें तो इसको फुल सनलाइट चाहिए। जितनी अच्छी धूप में रहेगा उतनी अच्छी फ्लावरिंग करेगा। छाया इसको पसंद नहीं, छाया में कई तरह के रोग इसको घेर लेते हैं।
अगर हम इसकी कलम लगाना चाहें तो ये कलम से लग जाता है, लेकिन फिर वही नियम है कि कलम को हम दो तीन दिन छोड़ देंगे ताकि उसका दूध ड्राई हो जाए। जो कट लगा था उस जगह एक पपड़ी जैसी आ जाए, यानी कि घाव भर जाए। और उसके बाद हम Champa की कलम को रेत में लगा देंगे, जैसे कि हमने अडेनियम की लगाई थी। और अडेनियम की आपने नहीं देखी हो, इस चैनल पर नहीं डाला है मैंने उसका वीडियो, मेरे पुराने चैनल पर डाला है जो इंडियन टेरेस गार्डनिंग आर्ट है। और देखिए सामने ये बैठे हैं अडेनियम, जैसे देवता लोग बैठे हों कतारबद्ध, कितने सुंदर हो रहे हैं। कुछ दिन बाद ये Champa भी हरा भरा हो जाएगा। क्या होता है कि जब ठंड होती है ना इसकी, ठंड में इसकी पूरी पत्तियां झड़ जाती, एक एक कर पूरी पीली। और एक कमेंट आया था किसी का कि पत्तियां पूरी झड़ गई हैं और मैं क्या करूं, मेरा Champa मर तो नहीं जाएगा। ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। पूरी पत्तियां झड़ जाती हैं ठंड में इसकी, और जैसे ही मौसम चेंज होगा इसमें ग्रोथ शुरू होगी। और हाँ, ये, ये ना गर्मी में अच्छा ब्लूम करता है Champa. इसको केयर एक्चुअली ज़्यादा चाहिए ही नहीं। खाद पानी की बात है, आप जब बना रहे हैं ना मिट्टी, तब अच्छी मिट्टी बना लें, सैंडी सॉइल लें, और यानी कि उसमें ट्वेंटी से थर्टी परसेंट रेत मिला सकते हैं। और आप पत्ती की खाद अगर मिला दें थोड़ा, और थोड़ी सी वर्मी कंपोस्ट भी डाल दें। और जब फ्लावरिंग पे आ रहा हो तब तब आप इसमें डाल सकते हैं, एन पी के डाल सकते हैं थोड़ा सा। और अगर नहीं है एन पी के तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वो खुद से खुद खिलेगा। बस इसको गमला थोड़ा बड़ा चाहिए होता है, क्योंकि ये पेड़ की तरह बुशी हो जाता है। ये देखिए, मैंने छोटे गमले में ये पिछली साल कलम लगाई थी और ये इस साल तक भी बहुत लंबी नहीं हुई है। तो मुझे, मैं इसे इस साल तो इसी गमले में रखने वाली हूँ। फिर जैसे ही ये थोड़ा सा ग्रोथ लेगा ना, तो मैं इसको फिर पॉट बढ़ा दूंगी, नेक्स्ट ईयर दूंगी। और देखिए इसमें एक भी पत्ता नहीं है, और जो इसकी आगे की टहनी है उसमें से अब देखना डायरेक्ट फूल ही आएगा। ये एक और Champa है मेरा जी, कितना बड़ा है। और मैं सोच रही हूँ कि इसको काट के छोटा नहीं करती, एक पौधा ऐसा रखती हूँ जो बड़ा ऊंचा वृक्ष जैसा हो जाए, क्योंकि थोड़ी वैरायटी हो छत पे तो अच्छी लगती है। ये मेरी सेकंड फ्लोर की बालकनी पर रखा है और ये गिर गया था एक बार हवा में गमला, तो इसकी तीसरी ब्रांच, ब्रांच जो है ना टूट गई। वरना Champa का नियम होता है कि आप जहाँ से कटिंग करो वहाँ से तीन शाखाएं फूटती हैं, और गर्मी भर ये फूल देता है। समर में बहुत कम पौधे होते हैं जो फूल देते हैं। अडेनियम फूल देता है, Champa फूल देता है, और भी बहुत सारे पौधे हैं, लेकिन फूलों के लिए सर्दियां जानी जाती हैं।
तो मैंने तो देखिए इसकी कटिंग कर दी, अगर आपने अभी तक कटिंग नहीं की है। और देखिए मेरे हाथ पूरे पीले हो रहे हैं क्योंकि मैंने जो हल्दी उगाई थी ना छत पर, उसको पीस कर अब मैं पाउडर बना रही हूँ और जल्दी ही मैं आपको हल्दी का वीडियो दूँगी। अभी मैंने उसको उबाल के और किसा है तो मेरे हाथ पूरे पीले हो गए और वो आपको दिख भी रहा है। तो Champa के बारे में जो मैंने बताया कि अब जब मैं पानी डाल दूँगी तो पानी के साथ मैं चाहूँगी तो थोड़ा एक दो दाने डीएपी के डाल सकती हूँ, एनपीके के डाल सकती हूँ। और ये सब खाद जो है ना महीने पंद्रह दिन में, बीस दिन में, तीस दिन में दो चार दाने डालना चाहिए, बहुत खाद की इसको ज़रूरत नहीं है। और डंडी हो जाना, पत्ते झड़ जाना इसका स्वभाव है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा कि Champa किस तरह उगाना है। आप कटिंग लगाना चाहते हैं तो ये सीज़न सबसे अच्छा है, क्योंकि बरसात में Champa की कटिंग नहीं लगती। बरसात में बहुत सारा मॉइस्चर होता है तो Champa गल जाता है। तो उम्मीद है कि आपकी चिंता दूर हुई होगी कि Champa के पत्ते क्यों झड़ गए और आप भी उगा सकेंगे Champa. और मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।